Welcome to Visual Learning. इस वीडियो में हम समझेंगे रेजोनेंस। रेजोनेंस हम किसी भी एटम या मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट करने के लिए लुईस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं, जिसमें हम एटम सिंबल के साथ आउटर शेल के इलेक्ट्रॉन्स और बॉन्ड को शो करते हैं। इसे हम इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर भी कहते हैं। इस इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर में इलेक्ट्रॉन्स की पोजीशन चेंज करने पर हमें डिफरेंट टाइप के इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर मिलते हैं। ये स्ट्रक्चर उस मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करते हैं। लेकिन हम किसी एक इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर का यूज करके उस मॉलिक्यूल के सभी प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इसलिए यह पाया गया कि मॉलिक्यूल जिसमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड हो, वो अपनी सभी प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करने के लिए दो या दो से ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर से रिप्रेजेंट किए जाते हैं और इसी को हम रेजोनेंस कहते हैं और इन स्ट्रक्चर्स को रेजोनेंस स्ट्रक्चर कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो वो फेनोमिना जिसमें कोई मॉलिक्यूल दो या दो से ज्यादा लुईस स्ट्रक्चर बनाए, उसे रेजोनेंस कहते हैं। इन सभी लुईस स्ट्रक्चर्स में इलेक्ट्रॉनों की पोजीशन डिफरेंट होती है, लेकिन एटम की रिलेटिव पोजीशन सेम होती है। आइए अब हम रेजोनेंस को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि एक CO2 molecule है जिसका लुईस स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा। इसमें हम देखते हैं कि कार्बन एटम से दो ऑक्सीजन जुड़े हैं। साथ ही हम देखते हैं कि कार्बन के दोनों साइड डबल बॉन्ड हैं, लेकिन राइट वाले ऑक्सीजन पे तीन इलेक्ट्रॉन लोन पेयर हैं और लेफ्ट वाले ऑक्सीजन पे दो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर हैं। इस स्ट्रक्चर में अगर हम राइट वाले ऑक्सीजन से एक electron lone pair carbon atom पे शिफ्ट करें तो कार्बन ऑक्सीजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड बनेगा। साथ ही कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी। डेंसिटी बढ़ने पर लेफ्ट ऑक्सीजन अपने डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर लेगा और उस पे एक और इलेक्ट्रॉन लोन पेयर बढ़ जाएगा और इस तरह एक डिफरेंट लुईस स्ट्रक्चर बनता है, जिन्हें हम रेजोनेंस स्ट्रक्चर कहते हैं। दोनों स्ट्रक्चर को सेपरेट शो करने के लिए हम डबल हेड एरो का यूज करते हैं।
Thanks for watching. अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।